हाई गाईज स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल प्रोफेशनल बीटी वर्ड में कैसे हैं आप सब सो गाईज देखे किस तरह से हमने फ्लॉलेस बेस क्रेट किया है प्रोडेक्ट नॉलेस के साथ में मैं आपको एक लास देने वाली हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देखे मैंने क्लाइंट का फेस फोश करवा दिया है और उसके बाद में टोनर यूज किया है काया का प्यूरिफाइंग देन मैं यूज कर रही हूँ मॉस्टराइजिंग लॉशन जो सेटा फिल का है यह आल स्कीन टाइप है और किसी भी स्कीन पर आप इसको यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा है अगर आप मॉस्टराइजिंग के लिए इसको यूज करते हैं मैटिफाइंग प्राइमर मैं इनके face पर apply कर रही हूँ देखे guys इनके बहुत ज़ादा open pores भी है तो उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले हम मैटिफाइंग प्राइमर यूज़ करेंगे क्योंकि अब भी देखिए बहुत ज़ादा sweating होती है तो पहले उसको control करन बहुत ज़रूरी है टिफाइंग प्राइमर के बाद में हम यूज़ करने वाले हैं NYX का pore filler primer देखिए सभी products के मैंने pick side में लगा दिये हैं आप देख सकते हैं सभी product बहुत अच्छे brand के हैं और काफी अच्छा है इनका result है तो pore filler primer को आपको जहाँ जहाँ open pores से वहाँ पर apply करना है and dab dab करना है देखिए हमारा mean क्या होता है कि जो भी हमारे open pores है उनको fill करना तो आपको बहुत ही light hand से dab dab करना है या फिर circular motion में आपको लगाना है वो बिल्कुल एक अलग से video बना दूंगी बिल्कुल जो तरीका होता है proper तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए मैंने हर step के बीच में time दिया है तो आपको भी हर एक step के बीच में time देना है eyebrow filling करने के बाद में जो भी इनके problem से देखिए इनके छोटे छोटे बारिक-बारिक से पूरे face पर उनको cover करने के लिए मैंने use किया है d5 dharma guys अभी last videos में ही मैंने d5 का आपको review किया है जिसमें मैंन से skin tone पर और कौन से under tone पर हम इसको काम में लेते हैं तो जहाँ जहाँ problem थी वहाँ पर मैंने shade apply किया है एंड उसको अच्छे से blend कर दिया है इसको blend करने के बाद में foundation मैं use कर रही हूँ super steaka तो जो इस super steaka shade है 310 sun base ओके ये वाला shading के skin tone के लिए perfect है मुझे और कोई shade mix करने की जरुरत नहीं पड़ी है और इसको all over face पर हमें apply कर देना है आप beauty blender के help से भी कर सकते हैं और brush के help से भी कर सकते हैं ये flat हमारा foundation brush होता है जिसके synthetic crystals होते हैं apply करने के लिए आप ये वाला brush use करेंगे अगर आप beauty blender से use करना चाहते हैं तो वह भी use कर सकते हैं okay पूरे face पर आपको इसको इस तरह से dabbing motion में apply कर देना है आपको हर एक area जो सामने visible होता है उसको cover करना है even हमें ears पर भी apply करना होता है हमारी neck पर भी apply करना होता है जो जो area open है सामने उसको हमें पूरे को cover करना रहता है उसके बाद में जहां हमने eyebrows fill की थी वहाँ आपको थोड़ा ध्यान से apply करना है proper shape को follow करते हुए और जो भी हमारे hair line पर hairs है वहाँ से आपको थोड़ी दूरी बन कर apply करना है और then blend करते हुए आप इसको उपर की तरफ लेकर जाएंगे आपके hairs में foundation fill नहीं होना चाहिए ओके तो देखे पूरे face पर और neck पर मैंने इसको apply कर दिया है और इसके बाद में आपको बहुत ही light hand beauty blender से blend कर देना है beauty blender आपको बिल्कुल आपको पानी में थोड़े time पहले डिप कर देना है और उसको बिल्कुल अच्छे से निचोड़ कर टिशू में आपको अच्छे से आपको टिशू में निचोड़ना है और उसके बाद में आपको देरे जीरे बहुत ही light hand से dabbing motion में आपको blend करना है swipe नहीं करना है क्योंकि हमारा वर्णा जो orange character हमने लगाया है and foundation हो दोनों mix हो जाएंगे हमारा color change हो जाएगा तो बिल्कुल जहां आपको जहां के तहां जहां आपका product है बस महीं पर आपको इस तरीके से blend करना है देखिए eyes के नीचे आपको अच्छे से blend कर देना है और पूरे face पर आप अच्छे से blend कर देंगे बिल्कुल dabbing motion में देखिए अभी video मैंने थोड़ा fast कर दिया है और guys जहां पर जादा बड़े hairs है वहां पर आपको foundation बहुत जादा नहीं लगाना है blend करते वह ले जाना है guys यह मेरे बहार के bright थी तो यह direct मेरे पास आई थी तो मुझे नहीं पता था इन्होंने facial कुछ भी नहीं करवाया face पर इनके tanning भी थी face पर और सब कुछ और इन्होंने hairs भी निकालने के लिए मना कर दिया तो जैसे थी मुझे वैसे ही इन पर make-up करना पड़ा बट फिर भी आप देखें बहुत ही flawless make-up हुआ है तो आपको पूरे face पर अच्छे से blend कर देना है अभी आप देख सकते हैं इनके hairs नीचे की तरफ इनका direction है लेकिन फिर भी कहीं भी foundation उनमें fill नहीं हुआ है तो आपको बहुत ध्यान से apply करना है blend करना है then मैंने लिया है देखें जो मेरा 3-10 sun base shade था 70% मैंने वो लिया है and 30% मैंने इसमे ivory shade mix किया है and then मैं कर रही हूँ इनके highlighting liquid highlighting जो हम करते हैं वो मैं foundation के help से कर रही हूँ and इनके skin tone से two tone मैंने अपने foundation को lighter बना लिया है और जो भी हमारे highlighting points से वहाँ पर apply करके वहाँ हमें plant कर देना है तो देखिए अगर इस वक्त अगर liquid contouring आप नहीं भी करते हैं तो जो यह आपने highlighting के लिए shades apply किये हैं उसके बाद देखिए आपका contour area अपने आप बहार निकल कर आ गया है तो अगर आप liquid contouring skip करना चाहते हैं तो skip कर सकते हैं या फिर आप कर भी सकते हैं अभी मैं करूंगी लेकिन मैं बहुत ही soft contouring करूंगी क्योंकि इनको बहुत natural look चाहिए था इनको बिल्कुल भी over नहीं चाहिए था तो इसलिए बहुत ही soft हम सब कुछ blusher contouring सब कुछ बहुत soft करेंगे तो आपने क्या करना है highlighting का जो product आपने apply किया है उसको आपको बहुत अच्छे से blend कर देना है and then मैं use कर रही हूँ यह liquid contouring की brush है PAC की तो उसी के help से मैंने shade apply किया है इनके skin tone से two tone darker and बहुत ही light hands और forehead तो देखे इनका छोटा सा है तो मुझे apply करने की requirement नहीं लगी and माथा पट्टी हम लगाएंगे तो मैंने वो वाला area keep कर दिया है and contouring को blend करने के बाद में मैंने लिया है lacmica face powder and उसको पूरे all over face पर brush की help से मैंने apply कर दिया है आप यहाँ पर translucent powder यह loose powder भी use कर सकते हैं बट मैंने lacmica compact powder और इसी से बहुत अच्छे से इनके base को set कर दिया है अभी आप देख पारें इनके सभी flaws hide हो गए है और काफी flawless look इनको मिल गया है और अभी देखिए एक बार makeup अच्छे से set हो जाएगा उसके बाद में बिलकुल हमारी skin के साथ में मारज हो जाता और बहुत अच्छा लगता है then मैं यूज कर रही हूँ NYX का matte finish spray और इसको करके आपको थोड़ा सूखने देना है इसके बाद में आपको face पर touch नहीं करना है then मैं कर रही हूँ powder contouring जो कि बहुत ही light बहुत ही light से हमें करनी है तो जो भी हमारे contouring जहां मैंने आपको पढ़ा हूँ अभी है कि कहा कहा हम face के according face shape के according contouring करते हैं जैसे कि इनके मुझे forehead पर requirement नहीं थी तो मैंने forehead पर नहीं किया so contouring करके आपको इसको blend कर देना है इसी brush से तो यह वाली contouring brush है जो कि थोड़ी सी angle इसका निकला हुआ आता है तो भही हम use करते है then blusher brush में use करें और blusher मैंने pink shade लिया है थोड़ा pink and coral को mix करते हुए इनके blusher apply किया है जो कि बहुत ही soft रखेंगे बहुत natural रखेंगे हम बिल्कुल भी इसको pop out नहीं करेंगे बिल्कुल highlight नहीं करेंगे so blusher apply करने के बाद में थोड़ा सा देखे last brush मैंने वैसे ही nose पर swipe की है और blusher अगर आपको ज्यादा लगता है तो आप देखें मैं सिर्फ आपको बताने के लिए technique यूज़ कर रही हूँ बागे मैंने बहुत light blusher यूज़ किया है कि आप अपने compact के साथ beauty blender में थोड़ा स यूज़ की प्यारा है रेंज इसकी 32 रूपर बहुत अच्छा है तो देखिए फॉरेट पर भी आपको highlighter आपने देखा होगा दो तरीकों से हम apply करते हैं एक तो बीच में करते हैं कुछ artists करते हैं कुछ clients के हम करते हैं eyebrows के उपर तो वह reason होता है जिनका forehead बड़ा होता है वहा हम बीच में करते हैं सो देन मैं apply कर रही हूं lipstick lipstick मैं use कर रही हूं lac में और यह shade तो guys मुझे भी याद नहीं है मैं बाद में आपको बता दूँगी तो बहुत ही अच्छे से आपको शेप को follow करते हुए या अगर client के जो lips shape है वो uneven है तो आपको उसको even करना है आपको देखना है अगर उपर का लिप छोटा है नीचे का बड़ा है तो किस तरह से आपको उसको maintain करके चलना है वह आपको देखना है and then आप देख सकते हैं हमार makeup done हो चुक है और कितना flawless base इनका बनकर ready हुए थेंक्यू